सुप्रभात बच्चों, इस हिंदी व्याकरण की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज हम सभी पाठ दो वर्ण विचार के अंतर्गत ध्वनि, वर्ण एवं लेखन व्यवस्था जानेंगे। आप सभी इससे पहले क्लास सिक्स में, क्लास फिफ्थ में वर्ण पढ़े होंगे। वर्ण के विषय में आप सभी जानते हैं कि वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है, इसके और खंड या टुकड़े नहीं किए जा सकते। लिपि लिपि के बारे में भी पढ़े होंगे कि किसी भी भाषा के लिखने के ढंग को या लिखने के चिन्ह को लिपि कहते हैं। और यही वर्ण और लिपि अक्षर का रूप लेते हैं। वर्ण वर्ण मतलब अक्षर। अगर कोई आपसे पूछे कि अक्षर क्या है, तब भी आप बता सकते हैं कि भाषा की सबसे छोटी इकाई जिसके और खंड या टुकड़े नहीं किए जा सकते, उन्हें अक्षर कहते हैं। वर्ण भी समझ में आ गया, लिपि भी समझ में आ गया, अक्षर भी समझ में आ गया, आखिर ये ध्वनि क्या है? तो ध्वनि के बारे में आप जान लीजिए कि ध्वनि भाषा का उच्चरित रूप है, वर्णों का उच्चरित रूप ध्वनि कहलाता है। चलिए और स्पष्ट कर देते हैं। ध्वनि भाषा की सबसे छोटी इकाई है। यह इतनी छोटी इकाई है कि इसके कोई खंड नहीं हो सकते। व्यक्ति जब वाणी द्वारा क, ख, ग, घ आदि वर्णों का उच्चारण करता है तो जो कुछ हम कान से सुनते हैं वही ध्वनि कहलाती है। ध्वनि और वर्ण भाषा की एक ही इकाई के दो नाम हैं। दोनों में अंतर यह है कि ध्वनि केवल बोलने और सुनने में आती है, आँख से उसका स्वरूप देखा नहीं जा सकता। किंतु वर्ण बोलने और सुनने के साथ लिखित रूप में देखा जा सकता है, लिखित वर्ण को पढ़ा जा सकता है। वाणी द्वारा व्यक्त ध्वनियों के प्रतीक या चिन्ह को वर्ण कहते हैं। यहाँ पर आप और स्पष्ट देख सकते हैं, दिया है ध्वनि तथा वर्ण। ध्वनि और वर्ण भाषा की इकाई के दो नाम हैं। दोनों में अंतर यह है कि ध्वनि केवल बोलने और सुनने में आती है, आँख से उसका स्वरूप देखा नहीं जा सकता, किंतु वर्ण बोलने और सुनने के साथ लिखित रूप में देखा भी जा सकता है। कहने का तात्पर्य है कि हम वर्णों को देख सकते हैं क्योंकि वर्णों का एक निश्चित चिन्ह दिया है, लिपि, जिसके माध्यम से हम किसी भी चीज़ को लिख सकते हैं। जब हम लिख कर बोलें, लिख कर बोलें मीन्स कहने का तात्पर्य है कि लिखित रूप अलग हो गया। लिखित रूप जो हुआ वह आपका वर्ण हुआ, या आप उसको लिपि कह सकते हैं या आप उसको अक्षर कह सकते हैं। लेकिन जब मौखिक रूप से कोई कुछ बोलता है और कोई उसको कानों से सुनता है, तब वह उसकी ध्वनि कहलाती है। वर्ण के बारे में आते हैं और अच्छे से जानते हैं। वर्ण की गहराइयों को समझने की कोशिश करिए तो वर्ण के विषय में कहा गया है कि वर्ण्यते अभिव्यंजते वा लघुतमो ध्वनि एन सह वर्णः। एक बार फिर से देखिए, वर्ण्यते अभिव्यंजते वा लघुतमो ध्वनि एन सह वर्णः, अर्थात ध्वनि का वह लघुत्तम अंश, ध्वनि का वह छोटा अंश जो अखंडित हो वर्ण कहलाता है। अर्थात आप कह सकते हैं कि वर्ण भाषा की वह छोटी से छोटी इकाई है जिसके टुकड़े नहीं किए जा सकते। जानते हैं कि स्वर और व्यंजन ध्वनियाँ किसे कहते हैं। <clears throat> स्वर क्या है और व्यंजन क्या है। तो स्वर के बारे में आप सभी जानते हैं। संस्कृत में स्वर के बारे में कहा गया कि स्वयं राज्यन्ते इति स्वरः, स्वयं राज्यन्ते इति स्वरः, अर्थात जो वर्ण स्वयं उच्चरित हों स्वर या अच कहलाते हैं। आप स्वर को अच के नाम से भी जानते हैं, जान लीजिए। अच, अगर आपसे कोई पूछे कि अच किसे कहते हैं, तो आप बताइएगा कि अच का मतलब स्वर होता है, और आप स्वर की परिभाषा बता दीजिएगा, बताइएगा कि जो वर्ण स्वयं उच्चरित हों वो स्वर कहलाते हैं, जो वर्ण स्वयं उच्चरित हों वे अच कहलाते हैं। और इसको स्पष्ट रूप में जान सकते हैं, जिन वर्णों के उच्चारण में किसी अन्य वर्ण की सहायता नहीं ली जाए वे स्वर कहलाते हैं। जैसे अ, अ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह, ये सभी स्वर हैं। लेकिन अंग और अह इन दो वर्णों को अयोगवाह के अंतर्गत रखा गया है। अयोगवाह क्या होता है आगे भी बताएंगे। व्यंजन, व्यंजन के विषय में कहा गया कि व्यंजते वर्णांतर संयोगेन द्योत्यते ध्वनि विशेषो एन तद व्यंजनम। फिर से जान लीजिए, व्यज्यते वर्णांतर संयोगेन द्योत्यते ध्वनि विशेषो एन तद व्यंजनम, अर्थात जो वर्ण स्वयं उच्चरित न होकर स्वर की सहायता से हों व्यंजन या हल कहलाते हैं।
व्यंजन को हल के नाम से भी जानते हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि हल किसे कहते हैं तो आप व्यंजन की परिभाषा बताइएगा। बताइएगा कि जिन वर्णों के उच्चारण में स्वर वर्णों की सहायता ली जाए उन्हें अच कहते हैं, उन्हें हल कहते हैं। सॉरी, अच नहीं हल, उन्हें हल कहते हैं। जिन वर्णों के उच्चारण में स्वर वर्णों की सहायता लेनी पड़े उन्हें हल कहते हैं। हल को हम व्यंजन के नाम से भी जानते हैं। वर्ण तथा वर्णमाला। वर्ण के विषय में तो आप समझ गए, अब आपको वर्णमाला बता देते हैं। वर्णमाला किसे कहते हैं? आप लोग सुने होंगे कि मोतियों की माला। मोती के माले से तात्पर्य मोती के गुच्छों का जो माला होता है, जो माला मोती से बना होता है, उसे हम मोती का माला कहते हैं। तो वर्णमाला अर्थात तो वर्णों से बना हुआ माला वर्णमाला कहलाता है। लेकिन वर्णों का बना हुआ माला कैसा होना चाहिए? व्यवस्थित होना चाहिए। जब व्यवस्थित होगा तभी वह वर्णमाला कहलाएगा। अर्थात वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। अभी हमने बात किया था अनुस्वार और विसर्ग का, अंग और अह का। तो आप जान लीजिए, अंग और अह के साथ एक और शब्द मिलता है अनुनासिक। किसी भी वर्ण के ऊपर जो चंद्र बिंदु लगा रहता है वही अनुनासिक होता है। अनुनासिक के बारे में क्या गया गया है? अनुनासिक की परिभाषा है कि किसी वर्ण के ऊपर लगने वाला चंद्रबिंदु अनुनासिक कहलाता है। जैसे चांद, चांद शब्द पे देख रहे होगे, चा के ऊपर एक चंद्रमा के आकार का बिंदु लगा हुआ है। जहां पर आपको एक बिंदु दिखाई दे आप समझ जाइएगा कि यह अनुनासिक है। क्या कहते हैं? अनुनासिक। आते हैं अनुस्वार। किसी भी वर्ण के ऊपर लगने वाला एक बिंदु अनुस्वार कहलाता है। जैसे अंग, अंग को देख रहे होंगे, आ के ऊपर एक बिंदु लगा हुआ है, उसे हम अनुस्वार कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुस्वार। किसी वर्ण के ऊपर लगने वाला एक बिंदु अनुस्वार कहलाता है। विसर्ग, विसर्ग किसे कहते हैं? किसी वर्ण के बगल में लगने वाला दो बिंदु विसर्ग कहलाता है। जैसे सह, सा के बगल में देख रहे होंगे तो दो बिंदु लगा हुआ है, इसको विसर्ग के नाम से जानते हैं। अगर आपसे पूछे कोई कि विसर्ग क्या है तो आप बताइएगा कि किसी वर्ण के बगल में लगने वाला दो बिंदु विसर्ग कहलाता है।
आप देखते होंगे कि इस सह, सा के साथ जो विसर्ग लगा है उसका उच्चारण हा के रूप में होता है। आप हमेशा याद रखिएगा, संस्कृत में आपको ये सभी मिलेंगे। विसर्ग है, अनुस्वार है, तो आप समझ लीजिए विसर्ग को ह वर्ण के साथ उच्चारित करते हैं और अनुस्वार को म के अनुसार। इन तीनों को हम अयोगवाह के नाम से भी जानते हैं। तो आइए वर्णमाला को देख लेते हैं। वर्णमाला, वर्णमाला को दो भागों में बांटा गया। अभी मैंने वर्णमाला के बारे में बताया कि वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णमाला को दो भागों में बांटा गया, स्वर और व्यंजन। स्वर के बारे में पहले जान लेते हैं। स्वर, स्वर के बारे में अभी बताया गया आपको कि जिन वर्णों का उच्चारण स्वतंत्र रूप से होता है उन्हें स्वर वर्ण कहते हैं। स्वर को दो भागों में बांटा गया, पहला ह्रस्व स्वर और दूसरा दीर्घ स्वर। ह्रस्व स्वर, जिन वर्णों के उच्चारण में एक मात्रा का समय लगता है उन्हें ह्रस्व स्वर कहते हैं, और जिन वर्णों के उच्चारण में ह्रस्व से दूना समय लगता है उन्हें दीर्घ स्वर कहते हैं। ह्रस्व स्वर के अंतर्गत अ, इ, उ और ऋ ये चार वर्ण आते हैं, और दीर्घ के अंतर्गत बड़ा अ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ, औ, इस तरह के ये सात वर्ण दीर्घ के अंतर्गत आते हैं। आइए बात करते हैं व्यंजन का। अभी पीछे आप लोगों ने पढ़ा कि व्यंजन, चूंकि जिन वर्णों के उच्चारण में स्वर वर्णों की सहायता लेनी पड़े वे व्यंजन वर्ण कहलाते हैं। व्यंजन को मुख्य रूप से चार भागों में बांटा गया है, स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, ऊष्म व्यंजन और संयुक्त व्यंजन। तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्पर्श व्यंजन का। स्पर्श व्यंजन किसे कहते हैं? चूंकि आप सभी जानते होंगे स्पर्श का तात्पर्य ही होता है छूना। जो स्वर तंत्रिकाएं हैं, मुख के अंदर कई स्वर तंत्रिकाएं हैं, जैसे जिह्वा है, दंत है, तालु है, ओष्ठ है, मूर्धा है, ये सभी स्वर तंत्रिकाएं हैं। अब इसकी जो परिभाषा दिया गया, इन्हीं स्वर तंत्रिकाओं के आधार पर ही इसकी परिभाषा दी गई। कहा गया है स्वर, अगर आपसे कोई पूछे स्पर्श व्यंजन किसे कहते हैं, तो आप बताइएगा कि जिन वर्णों के उच्चारण में जिह्वा मुख के विभिन्न भागों को स्पर्श करता है उन्हें स्पर्श व्यंजन कहते हैं। यह स्पर्श व्यंजन का से लेकर माँ तक के सभी वर्ण आते हैं। का से माँ तक तो टोटल वर्णों की संख्या 25 है। अच्छा, इसी स्पर्श व्यंजन को पांच वर्गों में बांटा गया है, का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग और पा वर्ग।
प्रत्येक वर्ग के अंतर्गत पांच पांच वर्ण आते हैं, जैसे का वर्ग। का वर्ग के अंतर्गत कौन कौन से वर्ण आएंगे? क, ख, ग, घ और अंगा। चा वर्ग के अंतर्गत च, छ, ज, झ और ञ। ट के अंतर्गत ट, ठ, ड, ढ और अड़ा। ता वर्ग के अंतर्गत त, थ, द, ध और न। प वर्ग के अंतर्गत प, फ, ब, भ और म। ये स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आ गए। स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत का से लेकर माँ तक के वर्ण स्पर्श व्यंजन के अंतर्गत आते हैं। वर्णों की संख्या 25 होती है। इनको पांच वर्गों में बांटा गया है। अंतस्थ व्यंजन। अंतस्थ व्यंजन किसे कहते हैं? तो आप जान लीजिए कि अंतस्थ, अंतस्थ का तात्पर्य ही होता है अंदर। अंतस्थ मतलब अंदर, अंदर से तात्पर्य है कि स्वर और व्यंजन के अंदर। अब परिभाषा स्पष्ट कर देते हैं कि जिन वर्णों का उच्चारण स्वर तथा व्यंजन के मध्य किया जाता है उन्हें अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। फिर से समझ लीजिए, जिन वर्णों का उच्चारण स्वर तथा व्यंजन के मध्य किया जाता है उन्हें अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। इसके अंतर्गत चार वर्ण आते हैं, य, र, ल और व। ऊष्म व्यंजन, जिन वर्णों के उच्चारण में मुख से गर्म वायु प्रवाहित होता है उसे ऊष्म व्यंजन कहते हैं। ऊष्म का अर्थ होता है गर्म, ऊष्म का मतलब होता है गर्म। मतलब जब हम इन वर्णों का उच्च-, इसके अंतर्गत जो वर्ण आते हैं जब हम उनका उच्चारण करते हैं तो मुख से गर्म वायु निकलती है। इन्हीं आधारों पर इसके भी चार वर्ण इसके अंतर्गत आते हैं, तालव्य सकार, मूर्धन्य सकार, दंत सकार और ह। इसके बाद आते हैं संयुक्त व्यंजन पे। संयुक्त व्यंजन क्या है? संयुक्त का मतलब होता है मिला हुआ। संयुक्त मिला हुआ व्यंजन, व्यंजन अर्थात मिला हुआ व्यंजन। मिला हुआ व्यंजन कैसा? मतलब अर्थात दो व्यंजन वर्णों के मेल से बनने वाला व्यंजन वर्ण संयुक्त व्यंजन कहलाता है। जैसे छ, छ, क और मूर्धन्य स, ये दोनों के मेल से छ बना। त्र, त्र का त और र दो व्यंजन वर्णों के मेल से त्र बना। ज्ञ, ज और इया, इन दो वर्णों के मेल से ज्ञा बना।
स्र, तालव्य स और र, इन दो वर्णों के मेल से स्र बना। बच्चों, आशा करते हैं कि आपको यह पाठ समझ में आ गया होगा। कई सारी चीज़ें हैं, जैसे रा, रावण के कई रूप होते हैं, उन रूपों को आप अपनी पुस्तक से अच्छे से पढ़ लीजिएगा। री के भी कई रूप हैं, उसको भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इसके साथ में मैं कुछ गृह कार्य दिया हूँ, जैसे है इस पाठ को आप खूब अच्छे से पढ़िएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है वर्ण विचार। इसके साथ साथ आपके बुक एक्सरसाइज में क्वेश्चन दिया है, उदाहरण देकर अंतर स्पष्ट करिए। वहाँ पर अनुस्वार और अनुनासिक के बारे में पूछा गया है, तो आपको स्टार्टिंग में ही अनुस्वार और अनुनासिक मिल जाएंगे। स्वर तथा व्यंजन में क्या अंतर है, इसको भी, भी आप स्टार्टिंग में ही देख लेंगे, दोनों की परिभाषा लिख लेंगे। ध्वनि तथा वर्ण क्या है, आप शुरू में ही स्टार्टिंग में ही ये भी दिया हुआ है, यहीं से शुरुआत हुआ है, इसको भी आप लिख लीजिएगा। स्वर वर्ण तथा स्वरों की मात्राएं। स्वर वर्ण क्या है, जैसे अ, इ, उ, री, ए, ऐ, ओ, औ, है ना स्वर वर्ण, वैसे ही आप उन वर्णों को दिखा दीजिएगा। स्वर स्वर क्या है, स्वर वर्ण कितने हैं और किस प्रकार से किसी व्यंजन के ऊपर इनकी मात्राएं लगाई जाती हैं, जैसे कक्का, की की, कु कु, को को, क को, कं का, ठीक है ना। तो इस तरह से आप इस पाठ को अपना पढ़ लीजिएगा, क्वेश्चन आंसर कर लीजिएगा। इसके साथ में question number two, question number two भी दिया है कि उदाहरण देकर तीन चार पंक्तियों में स्पष्ट कीजिए। उदाहरण देकर तीन चार पंक्तियों में स्पष्ट कीजिए। पहला क्वेश्चन था हिंदी में आगत ध्वनियाँ, दूसरा है मात्रा चिन्ह, तीसरा है विसर्ग, चौथा है रा व्यंजन के संयुक्त रूप। तो इनको आप अपने पुस्तक से पढ़कर खूब अच्छे से लिख लीजिएगा। धन्यवाद बच्चों। अगर कहीं कोई दिक्कत होती है तो आपके पास गृह कार्य, आपके पास एक लिंक गया होगा, आप अपनी उस लिंक पर अपने प्रॉब्लम लिखकर भेज सकते हैं।